मेरे प्यारे बच्चों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। प्रिय बच्चों, अब मात्राओं की सीरीज में हम आ पहुँचे हैं छोटी ई की मात्रा पर। सबसे पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि छोटी ई की मात्रा की दिशा कहाँ से कहाँ तक जाती है। ठीक, अमूमन बच्चे क्या करते हैं, छोटी ई की मात्रा जैसे किसकी लिखेंगे बच्चे, किसकी लिखेंगे तो गलती कहाँ पर होती है, ये यहाँ से चलते हैं कि स की, ये हो गया, ये किसकी। हर हमेशा सबसे पहले आप बेसिक चीज़ों पर ध्यान दें, आप छोटी-छोटी चीज़ों पर ध्यान दें तो आपकी हैंडराइटिंग अपने आप अच्छी हो जाएगी। ऐसे आपको मात्रा नहीं देनी है। मात्रा की डायरेक्शन हर हमेशा जो पाया होता है, जो पाया होता है उससे शुरू होकर के हमारे व्यंजन की तरफ जाती है। ठीक, और व्यंजन से पहले ये मात्रा लगती है। इस बात का ध्यान देना कि छोटी ई की मात्रा व्यंजन से पहले लगती है, न कि व्यंजन के बाद में। जैसे मैंने आ की मात्रा बताया था आपको कि व्यंजन के बाद में आ की मात्रा लगती है, लेकिन इसमें छोटी ई की मात्रा व्यंजन से पहले लगती है और व्यंजन से पहले लग करके कहाँ को जाती है, घड़ी की दिशा की तरफ जाती है। जैसे घड़ी की दिशा चलती है एक दो तीन चार पाँच दस पंद्रह मिनट ऐसे करके घड़ी की सुई चलती है, ऐसे करके डायरेक्शन में चलती है ना, तो इसकी भी जो मात्रा जाती है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाती है। और छोटे बच्चों को पेरेंट्स अच्छे से समझाएं। मैं आपको पूरा डिटेल वीडियो दे रही हूँ। एक मेरे पास थोड़ी देर पहले एक कमेंट आया था, शायद किसी व्यूअर ने वो लिखा था कि आप बार-बार एक चीज़ को क्यों समझा रही हैं। मैं बार-बार एक चीज़ को इसलिए समझा रही हूँ कि मेरे जो दर्शकों की व्यूअर्स का जो क्लासिफिकेशन है वो छोटे से लेकर के बड़ा है। अगर छोटे को भी कोई माता अगर समझाना चाहती हैं, अगर उसको पढ़ाना चाहती हैं, अपने बच्चे की हेल्प करना चाहती हैं, तो वो उस वीडियो को देख करके आराम से समझा पाएँ। इसलिए मैं हर एक चीज़ को दोबारा दोबारा आपको बता रही हूँ। नहीं तो मेरे प्यारे बच्चों, मेरे पास भी समय की कमी है, मैं भी आपको फटाफट ऐसा होता है ऐसा होता है करके पूरा कर लेती हूँ और मेरा वीडियो पूरा हो जाता। ठीक, लेकिन मैं आपको बार बार समझा रही हूँ ताकि हर दर्शक की, हर माँ की, हर बच्चे की, हर देखने वाले की हेल्प हो सके और मेरे वीडियो को देख करके कोई भी निराश ना हो। इसलिए मैं जल्दी भी बता रही हूँ और बाद में भी बता रही हूँ। आई बात समझ में मेरे प्यारे बच्चों? तो ई की मात्रा कहाँ लगाते हैं किसी भी व्यंजन में? ई की मात्रा, ई अपने में ही एक मात्रा है।
ई की मात्रा व्यंजन से पहले लगती है। जैसे क से क से पहले ई की मात्रा लगाएँगे तो ये की हो जाएगा। जैसे क से पहले ये क बनाया हमने और इससे पहले हमने ई की मात्रा लगाई और यहाँ से मुड़ा दिया और पूरा ढक दिया, ये हो जाएगा की। ऐसे ही खी खी, ऐसे ही गी और ऐसे ही गी। आप जो है ऐसे ही पूरे व्यंजनों में जब व्यंजन से पहले हम एक खड़ा पाया और मात्रा लगाते हैं तो वो होती है छोटी ई की मात्रा। ठीक, अब मैंने मेरे पास दो तीन ज़्यादा कमेंट्स तो नहीं आ, आए थे, दो तीन कमेंट्स आए थे कि आप मात्रा तो बता ही रही हैं, एक छोटी सी स्टोरी के रूप में बताइए कि ताकि हमको, हम छोट, हमारे छोटे बच्चे स्कूल जाते हैं ताकि हम उनको एक अट्रैक्टिव तरीके से सिखा सकें। मैंने आपकी डिमांड पूरी करने की अपनी ओर से कोशिश की है। एक दिन फिर दो एक व्यंजन है, इसमें छोटी की मात्रा लगाई। एक दिन पिकनिक पर गिरगिट मिला। आप अपने आप भी अपने बच्चे को बता सकती हैं। आप पहले बोलिए, आप पहले डिक्टेशन दीजिए, ठीक, उसको श्रुत लेख लिखाइए, ठीक, वो सुन करके आपकी बात को सुन करके लिखेगा बच्चा। और बड़े जो व्यूअर्स हैं, बड़े जो स्टूडेंट्स हैं, वो अगर अपनी राइटिंग में चमत्कारिक चेंज चाहते हैं तो वो एक बार वीडियो देखने में आप समझ जाएँगे। एक दिन पिकनिक पर गिरगिट मिला, फिर झिलमिल सितारा गिरा, बिमला उठ तकिया सिल, चिमटा मत पकड़, किसान विमान पर उड़ा, हिरन छिपकली पर गिरा। हाँ, हालाँकि यहाँ पर मजबूरी वश मुझे इस स्टोरी स्टोरी नुमा पैराग्राफ को लिखने के लिए छिपकली मैं, मैं सबसे पहले मैंने डिसाइड किया था कि इसमें कोई भी अक्षर छोट बड़ी का नहीं होगा, लेकिन मुझे थोड़ा सा यहाँ पर ये पैराग्राफ सटाने के लिए ल बड़ी के रूप में लेना पड़ा। ठीक, बाकी सारे या तो आ की मात्रा वाले अक्षर हैं इसमें, आ की मात्रा वाले वर्ण हैं, या फिर छोटी ई की मात्रा वाले वर्ण हैं। आई मेरे प्यारे बच्चों समझ में? हर हमेशा मात्रा मैं फिर समझा रही हूँ, मात्रा व्यंजन से पहले घड़ी की दिशा की तरफ ऐसे आप हाथ मुड़ाएँगे, ठीक। और किसान विमान पर उड़ा, हिरन छिपकली पर गिरा। अब नेक्स्ट बात आती है कि इसका उच्चारण कैसे करें। उच्चारण करने में छोटी ई की मात्रा में कम समय लगता है, ठीक। और छोटी ई, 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 इसमें जो है कहीं पर जीभ ऊपर नहीं उठती है। ई, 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 आपको कहीं पर जीभ नहीं उठेगी, अपने आप आवाज़ आएगी ई। अब और कम वक्त लगता है। जैसे हम दीन की अपेक्षा, दिन की अपेक्षा हम क्या लिखें, दीन लिखें। जैसे हम बोलते हैं ना, दीनहीन मत बनो, दीनहीन मत बनो, ये लिखते हैं। तो अब दिन और दीन में बहुत अंतर है। इसमें छोटी ई की मात्रा उच्चारण में कम समय लेती है और बड़ी ई की मात्रा उच्चारण में अधिक समय मिलती है, लेती है। और इसका मैं एक बिल्कुल क्लैरिफाइंग वीडियो, अभी मैं सिर्फ मात्रा बता रही हूँ, क्लैरिफाइंग वीडियो भी आपको प्रोवाइड करूँगी, चाहे वो कम समय का हो, लेकिन आप बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। उस दिन के बाद आप बिल्कुल गलती नहीं करेंगे छोटी ई की मात्रा और बड़ी ई की मात्रा लिखने और बोलने में। ये तो हो गया। अब इसको लिखें कैसे, मैं आप लोगों के सामने लिख करके दिखाती हूँ ताकि आपको विश्वास हो हो सके कि जो वीडियो में थंबनेल में हमने देखा वही हमने पाया वीडियो में। चलिए मैं आपको लिखना सिखाती हूँ। चलिए बच्चों लिखना सिखाती हूँ। एक दिन, एक दिन दिन पिकनिक पर गिरगिट मिला। पी क नी क, पूरा आप जैसे मैं हाथ घुमा रही हूँ वैसे ही आप भी घुमाई घुमाइएगा। पर गिरगिट, गि र की ट मिला, मिला। फिर झिलमिल सितारा गिरा, फिर झिलमिल झिलमिल सितारा सितारा गिरा गिरा। बिमला उठ, बिमला उठ उठ, तकिया सिल, तकिया तकिया सिल तकिया सिल, चिमटा मत पकड़, चिमटा चिमटा मत पकड़ मत पकड़, चिम, चिमटा मत पकड़। ठीक, अब मैंने आप लोगों के सामने लिखा, इस हैंडराइटिंग और इस हैंडराइटिंग में कोई फ़र्क नहीं है। ठीक मेरे प्यारे बच्चों, और ऐसे ही आप लोग जो है एक एक पैराग्राफ पूरा लिखें, कम से कम जो है पाँच मिनट पाँच मिनट में तीन चार लाइन आप लोग लिखें, दस मिनट लिखें, तो आपकी हैंडराइटिंग बिल्कुल स्पीड पकड़ेगी। और अब मैं नेक्स्ट वीडियो बड़ी की मात्रा का लेकर के आऊँगी। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।